आज 17th मार्च 2022 हम सुन रहे हैं प्रातो शाकार हिंदी मुरुली आज का महाबख्यों इस महाबख्यों में बाबा समझाते हैं मेठे बच्चे तुम्हें भुक्ती की रोचोक बाती के बजाए रूहानी बाते सबको सुनानी है रावन रज्यों से मुक्तो करने की शेवा करनी है बहुत इंपर्टेंट बात बाबा समझाते हैं धाई हजर सल रावन हमें भटकाया अभी ये ग्यान हमें प्राप्त हुआ है अभी सबको उधार करना है प्रश्ण शेवा में शफलता प्रप्त करने के लिए मुख्खो कौन सा गोन चाहिए उत्तर निरहुंकरिता गोन महावीर के लिए भी दिखाते हैं जहां भी सत्संगों होता था वहाँ जुत्तियों में जाकर बेट था क्योंकि उसमें द्यहवान नहीं था परंतो इसमें बहादुरी चाहिए तुम कोई भी ड्रेस पहन करके उन सत्संगों में जाकर सुन सकते हो गुप्तो बेश में जाकर उनकी शेवा करनी चाहिए इतना हिम्मत बाबा हम बच्चों को देता है तो बच्चे ये हिम्मत दिखानी चाहिए आज का गीत है ओम नवश् बच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पवित्रो पावन मना पवित्र पतित पावन भगवान को ही कहा जाता है बरवर वो आता है जोरूर दुनिया में जब ये करियोग खोर अंधियारा हो जाता है भक्ति मार्ग में भगवान को याद करते हैं तो वो आता भी जोरूर है परंतो वो आएगा तब जब भक्तों को भ फल देना होगा, ये भगवन का बच्चा है ना हम सब, हमको तो फल मिलना ही चाहिए, फल देना अर्थाद बर्षा देना, जो भगवन का पस संपति है, उनके लिए तो बहुत सहज बात भगवन सुना आते हैं, लेकिन भगती में हम बहुत महनत करते आया, भगवन कहे थे बहुतों को प्रप्ति हो सकता है, सेकेंड में जिवन मुक्ती और ततशोक शांती मिली, मौनिशो कहती भी है कि शांती शूक और बड़ा आयू चाहिए, ये जिवन में सभी का इच्छा रहता है, आशा रहता है, छोटे पौन में कोई मरता है, तो कहते हैं, आकाले पूरी आयू नहीं बिताई, और बाप जो कुछ करके गए, उनको ही गायन है, बाबा आकर के बच्छों का बहुत धरनवन बनाते हैं, बच्छे सेकेंड में जिवन मुक्ती प्रप्त करना तो मरबार तराइट है, तो जुरूर पहले जिवन मंदों में होगा, रावन तुम इसल घार ग्रियोस्त में रहा करके जिवन मुक्ती को पाए, इस समय ब्रह्मन बनना, बाबा के एते बहुत भज्यों का बात है, बाप ये भी समझाते हैं, आक्षोर ही तो दो है, राज्यूक और ग्यान, भारत का प्राचिन राज्यूक तो मौशूर है, प्राचिन मना पह बनता है, बाबा केहते हैं, ये भारत बाशी ही सर्गवाशी था, अब तो भारत बहुत दुखी हो गई, पहले सुर्जवशी राज्यू था, आप नहीं है ना, फिर उनको याद करते हैं कि वो राज्यूक और ग्यान किस ने दिया था, यह नहीं जानते हैं, नहीं तो बापका बने तो वर्षे के लायक बने लेकिन मुश्किल तो यही है बापका बनते ही नहीं बापको पेच अन्ने के कोई कोशिश नहीं करते हैं। फिर भी मात पिता, टीचर की शिक्षा मिलनी होती है, तो मुक्ती का भी बर्षा चाहिए न, इसलिए गुरु करते हैं, पर उन्तो जिबन मुक्ती तो कभी कोई दे नहीं सकते, एक परम्पिता परमात्मा के सिवा है, जब जिबन बंध का अंत हो, तो जिबन मुक्ती की आदी हो, तब ही फिर जिबन मुक्ती देने वाला आए, ये भी परिस्तिती होना चाहिए, तब तो बाबा कहते हैं, भोक नहीं लगे, तो खाना कोई नहीं खाएंगे, इसलिए तो ये भी बाबा कहते हैं, ये भी तुम्हारा practical समय होना चाहिए मुनिशो ने सिर्फ सुना है सेकेंड में जेबन मुक्ती अतवा सेकेंड में राबन रज्जो से राम रज्जो पोथित से पाबन परूंतो कैसे सो नहीं जानते बाप तुम आत्माव से बात करते है यो है रूहानी शिक्षा जो सुप्रीम रोहो देते है परम पिता देते है वहा तो सब मुनिशो ही मुनिशो ही शासरुआदी पढ़ते रहते है सत्द्रापर योग में कहते है फलाना महत्मा ने यो ग्यान दिया हमें धन्न धन्न हो गया तो यहां है प्राची ने राज्योग और ग्यान जो परम पिता परमात्मा ने दिया था पांच हजर बर्शों पहले जिससे तुम सो देवी देवता बने थे ब्राम्मों सुपरिस्ता सो देवता बने थे अब प्राइ लूप हो गया यो ग्यान अगर लूप ना हो तो कौन सुना बे तो मौनिश्व पतित ना बने तो पतित पावन अगर के पावन कैसे बनाएंगे तो बाबा ने कहा ड्रामा में ये सब लगा हुआ है ड्रामा में ये सिन तो फिक्स हुआ है पतित पावन पतित बनने में चराश जन्म तो लेने पड़ते हैं इसका ही इसका भी सारा विस्तार बाप समझाते हैं तो बच्चे ही समझ पाएंगे बरणों भी समझाते हैं ब्रह्मा चाहिए तो ब्रह्मा चाहिए तो ब्रह्मा का बाप भी चाहिए न तो ब्रह्मा विश्नु शंकर इन तीनों का बाप है परमपित प ब्रह्मन सो देवता बन जाता है, बाबा कहते हैं ब्रह्मन बनो, ये पराई करो, तो तुम ये, तो ये कंख्षपुरी से, ये राबन पुरी से तुम विष्णपुरी का मालिक बन जाएंगे, तो ब्रह्मन धर्मवाले मुनिश्चों से, तुम सो देविदवता धर्मवाले बन रहे हो इस समय तुम्हारा फिलिंग होना चाहिए तो पहले प्रजा पिता ब्रह्मा चाहिए न तो बाबा प्रजा पिता ब्रह्मा को पहले ग्यान सुनाते हैं उनको हमारा सम्मुक रखते हैं कहते हैं बैचे इसको फॉलू करो कृष्णो को तो प्रजा पिता नहीं कहो सक बते हैं यह थो पास्क्राव को इतना रानिया इतना बचचय आ दी थे यह सब भूल बात है बास्टव में तो बच्च जनमा लेकर कि ऑरामर तो दादा लेकराज बनते हैं तो भगवा न करu उनका तन में प्रविश करके उनका नाम ब्रह्मा रखते है जो से कृष्ण वही ब्रह्मा तो बस इस एक जन्मों की उथल पतल ने मुझा दिया है बाबा समझाते हैं तो ये इस समय तुमारा बुद्धी का ताला खुलता है गीता का भगवान कृष्ण को कह दिया तो शीप क कर्मकंड तो रचता ही आकर बताते हैं कि हम कैसे देवे देवता धर्मों की रचना करते हैं तो ऐसे नहीं परमात्मा स्रिष्टी कैसे रचते हैं परमपिता परमात्मा को बुलाती ही है हे पतित पावन आओ दुख हर्ता सुख करता हाओ हम पतितों को आकर के पावन बनाओ दुनिया को यह मलम नहीं है इस समय राबन का रज्ज चल रहा है राबन की बरी-बरी कथाए बैट सुनाते है कितना बरा-बरा शस्रो पाट करके सुनाते है इसको कहा जाता है भक्ती मारकी रोच्चुख बाते और इस समझ जो परमपिता परमात्मा हमें सुनाते है यो है रूहानी बाते आत्मा को उन्नती के लिए तो इस समझ सब सिता ए अत्बा भुक्तिया रावन की कैद में है बाबा कहते हैं ये भी प्रेक्टिकल है और रावन रज्ज में सभी दुकी है ये क्याद हो गया तो दुखी ही होना परेगा अब सबको राबन रज्य से मुक्त करना परमपिता परमात्मा का काम है हम बच्चों को उधार करते है अब बाप आया है और कहते है बच्चे तुमारी चराशी जन्म अब पूरे हुए है अब वापिस चलना है मेरी साथ तो को सुख का बर्शा दिलाने अर्थ हो फिर से तुम्हे राज्युक और ग्यान में शिकला रहा हो ये है मुल बाद ये कर्तिब करने के लिए मैं आया हूँ ये पुराने दुनिया बिनाश हो जाएंगे तो हमारा आखों का समने मुनिश्यों तो बिनाश से बहुत ड़ते हैं समझते हैं या आपस में लरे ही नहीं तो शंती हो जाएंगे इसलिए शंती के लिए मेटिंग करते हैं शंती के लिए तो सब को समझाते हैं फिर इतने अनेक धर्मों में शंती कैसे होगी बाबा समझाते हैं ये तो सभी टुकरा टुकरा हो रहा है तो ये तो जोर नहीं रह है न तो शंति कैसे होगा बाब समझाते बच्छे यो इतने सब धर्मों जो अब है वो पहले नहीं थे वो टुक्रा हो गया तो अपना मतभध हो गया तो जब एक ही धर्म था तब बरबर शोक शंति का रज्यता वो अभी होने वाला है सब मांगते हैं मौन को शंति कैसे मिले तो बाबा समझाते औरे मान क्या चीज है पहले तो इसको समझाना चाहिए ना समझना चाहिए ना मैं समझाता हूँ अगर तुम धिरे धिरे समझ पाओगे आत्मा मैं ही मान बुद्धी है आत्मा को समझ लो मान बुद्धी को भी समझ जाएंगे आत्मा का कर्मचरी है मुन पिर जार और ड्रामा की समझानी भी देनी परे जिसके लिए यह चित्र बने हुए हैं। को याद करो तो ठीक है परन्त यह डीटेल जब तक किसको समझाये नहीं तब तक बुद्धी नहीं खुलेगा बुद्री में तो गदरिस का तला लगा हुआ है स्रिश्टी चक्र को समझा समझ नहीं सकेंगे जब कोई ड्रामा देखकर आते हैं न तो वो बुद्धी में आदी से अंतर तक घुमता रहता है तो ये सिन हुआ ये दुख का बात आए ये खुसी का बात हुए कहते तो कहने में तो स्रिप इतना ही आएगा इस ड्रामा को देखकर आए हैं तो अब बाबा समझाते हैं तुम भी कहते हो ना इस ड्रामा को हम जानते हैं ये पाश अजर सल ड्रा मिलता है फिर बुद्धी में चक्रों भी तो है चरशिका चक्रों जुरूर घरी-घरी याद करना है बाबा के तो ये शदर्शन चक्रों है यो ग्यान ब्रह्मों नो को ही मिलता जो फिर दवता बनते हैं इस समाई ये ग्यान गुमा करके चक्रों गुमा करके ये मानो बृत्त को हमें परिवर्तन करना चाहिए, ब्रहमा सो बिश्नु फिर बिश्नु सो ब्रहमा बनते हैं, तुम जो देविदवता थे पुनर जन्मा लेते लेते फिर आकर के ब्रहमन बने हो, हाथ का बाप तो श्रिप उन्नोती पालना करते है, बिनाश तो नहीं करेंगे, बिनाश सारा पोतित दुनिया ही ना रहे ये परमात्मा का हाथ में हैं वो करते नहीं वो कराते हैं सारे रावन रज्जो ही बिनाश होना ही है नहीं तो राम रज्जो के सिस्थापन हो वहा कभी रावन को जलाएंगे नहीं सत्य युक्तरिता में वक्ति मार्ग की कोई भी बात ग्यान भक्ती बरेग्यों, जब ज्ञान प्रप्त होता है, भक्ती हमें भूलना ही चाहिए, नहीं तो ज्ञान हमारा अंदर में तो ठहरेंगे नहीं, ज्ञान का शक्ती हमें प्राप्तों नहीं कर पाएंगे, तुम सत्य युक्तरता में प्रालब्द भूगते हो, इस समय तुम पु तो भक्ति किया, फल मिला ज्यान और ज्यान को चर्चा किया प्रालब्द मिल गया, तो ये आटमेटिक रोडेशन होता रहता है अलप और काल का खनव भंगर शोग, पहले तो भक्ति बेवेजरी थी, फिर आवेजरी थी फिर बेवेजरी होते होते बिलकुल ही दूखी बन जा और वर्षे को याद कर पाते हैं याद किया और सर्गों की बाद शाही मिली तो नारोक में कैसे आए तो यह सब बाते बैट समझाए जाती है अब तुमको सरश्रिष्टी चक्रों के आदी मुद्दू अंतों का पता पर गया ना तुम कितना भायो शलियात्मा हो तो इस समय त तो ब्रह्मनों को कोई जानते नहीं, ब्रह्मनों का जिवन बहुत उच्छा दिखाया है, ब्रह्मनों का जनम हिरा जनम है, दवताई का जनम शार्न तुल्ला है, दिखाते हैं, जहां भी सत्संग होता था, हनुमान जाकर जुत्तियों में बेड़ जाता था, अब यह बात महा बीर के लिए क्यों कहती है इस समय तुम ब्रह्मन तो इस समय तुम हनुमान बनते हो अर्थात तुम शक्तिशली बनते हो निरहंकरी बनते हो क्योंकि तुम बच्चों में कोई दहावन नहीं है समझो सत्संगों में कोई ऐसी बात निकल परे तो तुम कहो सकते हो प्राचीन सह अरग्यान से सेकेंड में जिवन मक्ति लेना है तो फलाने के पस जाओ, फलाने सेंटर में जाओ, फलाने जगाप पर जाओ, तो वहाँ गिता परशला है, वहाँ सेंटर है, तो आदी आदी, समझने वाले तो बहुत बहादूर होना चाहिए, निरहंकरी चाहिए, जरावी दह पाबान उनका नहीं होना चाहिए, कहा भी जाकर बैठे, टाइम मिले, तो बोलना चाहिए, बाबा का दो चार बात बोलना चाहिए, तो देखेंगे, तो चारू और लोग इकटा हो जाएंगे, मुझबूत होगा तो भाशो नादी करेगा, कि ग्रियोस्त बेवार में रहते कैसे सकेंड में जेबन मुक्ती मिल सकती है, परम पिता परमात्मा के सिवाए, कोई तो दे नहीं सकते, यो महाबिर ही, तो समझा सकते है, तो सुनने के लिए माना नहीं है, ग्रियोस्त बेवार में रहते, तुम बच्चे बहुत सर्विस कर सकते हो, बोलो, राज्युक शिक तो प्रिश्णों ने भागाया, और ये भागाने के तो कोई बात ही नहीं, टिचार कप पराने के लिए भागाते है क्या, सर्विस करने वालों को बहुत बिचार शगर मंतन करना है, और बहुत बहादूर बनना है, अच्छा, मेठे मेठे, सिकिलदे बच्चों परती, माग पिता, बाप, ददा का, याद, प्यार, और गुड मॉरिंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप, ददा को भी, याद, प्यार, गुड मॉरिंग, नमस्ते, नमस्ते, धरना के लिए मुखशर नमबर वन, सभी भ आप और वर्षे को याद करना है दहावी मंचोर महा बिर्बन शवा करनी है विचार शगर मंतन कर शवा की नई नई जुक्तिया निकालनी है बर्दन है नाथिंग नियों की जुक्ति दरा हर परिस्थिती में मोज की स्थिती का अनुभब करने वाले सदा आचोल आडल भबो क इतना सुंदर बर्दन बबा देते हैं इसका अर्थ बबा समझाते हैं ब्रह्मन अर्थत सदा मोज की स्थिती में रहने वाले दिल में सदा सतो यही गीत बाशतर है वाह वावा और वाह मेरा भाईग्या बाबा को भी धिन्नवात करें अपने भाईग्यों को भी शुक्रिय दुनिया की किसी भी खल चल वाली परिस्तिती में तो अश्चुर जो नहीं, फल स्टाप, अश्चुर जो नहीं होना चाहिए, कुछ भी हो जाये, लेकिन आपकी लिए नाधिंग नहीं होना, कोई नई बात नहीं, इतने अंदर से अचोल स्थेती होना चाहिए, क्या क्यों… तो मन मुझे नहीं, तब कहेंगे अचल अडल आत्मा है, कोई भी परिस्तित आये, तो मुझाना नहीं चाहिए, तो आज का स्लोगान है, तो बृत्ती में शुब भाबना हो, शुब कमना हो, तो शुब भाइब्रेशन फेलती रहेगी, ये शुब भाइब्रेशन तो फेलाना ये ब्रह्मनों का काम है, आज का समान है, मैं आचल अडल आत्मा हो, आज का अनमुन ग्यान रत्नों दादियों का पुरानी डाइरी से हम सुनेंगे नमबर वान, अब तुम्हें दैवी गुनों की धरणा करनी है, धर्जवद गुन की धरणा भी निश्चे से होती है, और शक्षिपन की अवस्ता में खुशी रहता है, इस धरणा से ही परमात्मा आपी ही हाजर कदम आगे प्रत्थक प्रक्षत होता है, ये प्रेक्टिकल बात है, हमें दैवी गुन धरण करना है, निश्चे से हमें आगे बरना है, शक्षिपन का स्थिती हमें पक्का करना है, बाबा कहता है कि तुम शुक्ष्म में दो कदम नजदिक आओ, तो स्थूल में अनेक कदम उठा करके सामने आओंगा, यान है ही ही शो लक्षो में उतना ही एक दो के सुक देने के निमित बनेंगे, कितना बरा हमें प्राप्ति मिलता है, आज देना काल मिलेगा, आज किसी को ये ग्यान का, तो अथरिटी बन करके ग्यान दो, आज सर्वेंट बन देने, देने से काल मालिक बन रज्य करेंगे, अभी तो वाल्ट सर्वेंट हो ना नमबर दो होर एक शोस्थिति में स्थित हो अपने रोत को चलाते चलो चलाते चलो ब्रह्मा को देखो जैसे कि इस रोत को मैं बिठाता बिठाती हो मैं खिडाती हो सुलाती हो मैं मुख से बात कराती हो अगर मैं मुख से किसको दुख देती हो तो जैसे अपने ही सारू की इंसाल करती हो तो फिर शंपुर्ण आत्मा कहती है कि है जीब आत्मा तेरी पर अपसुस है ऐसे इनसान अथवा प्रानी में में शुद्ध आत्मा प्रभिश नहीं हो सौ शुद्ध आत्मा जिस जगाओं है तो उस जगाओं पर अपसुस नहीं क्योंकि वो कभी भी किसको दुख नहीं दे सकते शौ शुद्ध आत्मा तो शुक शुरूप है और ऐसा शौ निष्ट बुद्धी तो सदय वो सुक पहुचाता है तो यो शक्षत मेरा शौरूप है और जो अपने शौ आत्मा निश्चे करते हैं और नो को दुक देता है वो स्रिप कहलेने वाना कहले वाना पंडित है तो आपने को आप पंडित को हो तो ये तो कोई मानेगा नहीं लोग आपको पंडित कहना चाहिए उसका असर दुसरों प